Hello friends, I hope that you all must be doing good. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत का fifth generation aircraft AMCA के बारे में। ये वीडियो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और अगर आप चैनल में नए हैं तो please do like, subscribe channel and press the bell icon. Friends, अभी हाल ही के दिनों में दुनिया के कई देशों द्वारा अपने फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट्स को लेकर कई तरह की न्यूज़ अपडेट दी जा रही हैं, जिसमें उनके फिफ्थ जनरेशन के aircraft को सेना में शामिल करना और उन aircraft के स्ट्रेंथ या ताकत के बारे में बताया जा रहा है। फ्रेंड्स, ऐसे में हम सभी के मन में यह सवाल आ जाता है कि भारत का fifth generation aircraft AMCA जिसे स्वदेशी रूप से बनाया जा रहा है, यह कब बनकर तैयार होगा और यह अभी किस स्टेज तक पहुंचा है? क्योंकि भारत का पड़ोसी देश पाकिस्तान भी चाइना से स्टेल्थ फाइटर जेट खरीदने जा रहा है और यह aircraft जे थर्टी वन होने वाला है। अगर इस जे थर्टी वन aircraft के बारे में बात करें तो यह fighter jet stealth capacity surprise attack करने में सक्षम है और इस aircraft में जे ट्वेंटी विमान के सेंसर फ्यूजन और डेटा प्रोसेसिंग जैसी क्षमताएं भी शामिल की जाएंगी। फ्रेंड्स, वहीं चाइनीज एक्सपर्ट्स की तरफ से दावा किया गया है कि पाकिस्तानी सेना में जे थर्टी वन शामिल होने से वह इंडियन एयरफोर्स से एक पीढ़ी आगे निकल जाएगी। साथ ही चाइना की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि उनका जे थर्टी वन भारत की स्टेल्थ फाइटर जेट AMCA से भी कई ज़्यादा अपडेटेड है और चाइना 2014 से इसका इस्तेमाल कर रहा है। वैसे देखा जाए तो सही मायनों में जे थर्टी वन aircraft एक पूरी तरह से fifth generation aircraft नहीं है, लेकिन फिर भी यह जेट एक फोर्थ जनरेशन और फोर पॉइंट fifth generation के विमानों से एक ऊपर लेवल का aircraft है। और ऐसे में जहां चाइना पहले से ही फिफ्थ जनरेशन के aircraft को इस्तेमाल कर रहा है, तो ऐसे में भारत के लिए ये एक बड़ी चुनौती होगी, क्योंकि चाइना के पास पहले से ही जे ट्वेंटी aircrafts है। ऐसे में भारत के दोनों बॉर्डर्स पर दुश्मन देशों के पास स्टेल्थ फाइटर aircrafts होंगे। फ्रेंड्स, इसके अलावा तुर्की एयरफोर्स ने भी हाल ही में अपने घरेलू स्टेल्थ फाइटर जेट कान की पहली सफल उड़ान भरी है। टर्की की बात की जाए तो टर्की ने साल 2016 में अपने खुद के फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट को बनाने के लिए टी एफ एक्स प्रोजेक्ट को शुरू किया था। इसके लिए टर्की के एयरफोर्स फर्म तुसास ने ब्रिटेन की कंपनी बी ए ई सिस्टम्स के साथ मिलकर 125 मिलियन डॉलर की डील साइन की थी और इसी डील के तहत दोनों अगली पीढ़ी की फाइटर जेट्स बना रहे हैं। फ्रेंड्स, वहीं अगर भारत की बात की जाए तो भारत का AMCA program लगभग एक दशक पहले शुरू हुआ था और इस पर अभी भी काम चल रहा है, लेकिन इसकी रफ्तार काफ़ी धीमी है। और अगर इसके पहले प्रोटोटाइप की बात की जाए तो डीआरडीओ के प्रमुख डॉक्टर समीर कामत की तरफ से बताया गया है कि AMCA का पहला प्रोटोटाइप सीसीएस की मंजूरी मिलने के सात साल बाद सामने आएगा। ये समय सीमा डीआरडीओ द्वारा 2022 में किए गए पहले के अनुमानों से अलग है, क्योंकि इससे पहले 2022 में डीआरडीओ द्वारा कहा गया था कि प्रोजेक्ट को मंजूरी मिलने के बाद प्रोटोटाइप को तीन साल के भीतर पूरा किया जा सकता है। यानी कि उस समय की टाइमलाइन के अनुसार एडवांस मीडियम कॉम्बैट aircraft यानी कि AMCA की पहली उड़ान 2025-26 में होने की संभावना थी, जो अब पूरी नहीं हो सकती है।
और अगर इसे पूरी तरह देखा जाए तो इंडियन एयरफोर्स में साल 2035 से पहले AMCA के शामिल होने की संभावना नहीं है। वैसे इसके अलावा भारत चाहे तो फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट्स खरीद सकता है। और जहां तक फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट्स की बात है तो आज तक केवल रूस, अमेरिका और चाइना ही ऐसे देश हैं जो सक्सेसफुली अपने एडवांस एयरक्राफ्ट डेवलप और डिप्लॉय कर पाए हैं। और इन देशों में भी भारत के पास केवल दो ही ऑप्शंस हैं, या तो रूस या अमेरिका। लेकिन इन दोनों विकल्पों में भी अपनी अपनी चुनौतियां और चिंताएं हैं। तो फ्रेंड्स, ये था पूरा video related to AMCA aircraft. अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो please do like, subscribe the channel and press the bell icon. Thank you so much.